अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है जो हमारे बालों को काला करेगा। सिर्फ आपको थोड़ा सा ये ऐड करना है और आपके बाल जो है तुरंत काले हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक और नया नुस्खा लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की जो रेमेडी है बहुत पसंद आने वाली है। अगर पसंद आ जाए तो इसी बात पे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ, उसमें मैं बताऊँगी कैसे हम जो है 15 से 20 मिनट के अंदर जो है अपने सफ़ेद बालों को जड़ से काला कर सकते हैं। बालों को काला करने का नुस्खा जो मैं बताऊंगी वो बिल्कुल घरेलू मेथड से होगा और आपकी जो घर पे रखी हुई चीज़ों से आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो स्टार्ट अच्छी लगने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर ये वीडियो किसी भी एंगल में आप लोगों को अच्छी लग जाए, हेल्पफुल लग जाए तो प्लीज़ इसे जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा। शेयर कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, जहाँ भी आप लोग एक्टिव रहते हैं। इससे हमें जो है क्या करेंगे कि हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। आप लोगों का प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा। और जो मेरे पहले से व्यूअर्स हैं, जो मुझे जो इतने पसंद करते हैं, उनके लिए thank you so much. मैं पहले से धन्यवाद करना चाहूँगी। और अगर वीडियो अच्छी लग जाए, अगर फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच कर रहे हैं, जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स है, न्यू सब्सक्राइबर्स है, उसे जो है नीचे रेड कलर का है, आप उसे प्रेस कर दीजिए सब्सक्राइब के बटन को, और जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो आएगी तो सबसे पहले आप इसे वॉच कर सकेंगे। तो देर ना करते हुए जल्दी से जल्दी चलती है मेरे किचन में, मेरे जो है अपने सारे इंग्रेडिएंट्स जो है मैं आप लोगों के साथ जो है शेयर करने वाली हूँ। और इसे लगाने का मेथड जैसे मैं आप लोगों के साथ आगे शेयर करूँगी, इसे हफ्ते में जो है 2 बार ज़रूर लगाइएगा, तभी आप लोगों को बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। hello एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। देखिए, आज जो मैं आप लोगों के साथ रेमेडी शेयर करने वाली, वैसे काफ़ी जो है वीडियोस में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, बट आज जो बताने वाली इंग्रेडिएंट में क्या है वो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। इससे क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा विटामिन मिलेगा, पोषक मिलेगा और आपके बाल जो है सिल्की एंड स्मूथ भी होंगे और बालों की ग्रोथ भी अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले हमें क्या लेना होगा, methi Powder लेना होगा। आपको पता है मेथी दाना, जिसे जो है फेनुग्रीक सीड्स के नाम से जाना जाता है। आपने क्या करना है, उसको घर पे अच्छे से जो है मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिएगा। उसके बाद आप मेथी के पाउडर को आधा चम्मच के बराबर ही लेना है। और याद रखिएगा, हमें जो है ज़्यादा नहीं लेना है इसकी क्वांटिटी को, क्योंकि आपको पता है कि मेथी का पाउडर जो बहुत ज़्यादा तासीर उसकी काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है। तो मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देती हूँ। अब आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कितना अच्छा सा इसका कलर है। बस आपको इसको बारीक पीसना होगा, थोड़ा सा इसका जो है अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड जरूर कीजिएगा ज़्यादा देर के लिए। तब आप देख सकते हैं आपके बालों का कलर भी अच्छा होगा, बाल सिल्क एंड स्मूथ भी होंगे और बालों की जो है ग्रोथ भी अच्छी होने जाएगी। हमें जो है यहाँ सबसे पहले लेना है मेथी का पाउडर। Methi Powder जिसे फेनुग्रीक सीड कहा जाता है। अब हम इसके अंदर जो है 2 से 3 चम्मच जो है नारियल तेल लेंगे। अब आपको पता है विटामिन ई तो हमें मिलेगा, साथ के साथ हमारे बाल जो है नेचुरल काले भी हो जाएंगे। देखिए, मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, मैं नारियल का तेल ले रही हूँ। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, डाबर का है, किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। मेरे पास जो है मैंने ये यहाँ पर लिया है। अब आपको जो इसके अंदर 2 से 3 चम्मच इसके अंदर इसको ऐड करना होगा।
अब आपको जो है बाद में भी जो है अगर हेयर को वॉश करते कोई ऑयलिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो इसके अंदर 2 से 3 चम्मच नारियल तेल को इसी टाइम पे ले लीजिएगा। ना आपको कोई नारियल तेल को ना कोई बॉयल करना है ना कुछ ऐसा करना है। हाँ, याद रखिए अगर आपके पास कॉफ़ी पाउडर है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, पर मौसम के हिसाब से याद रखिएगा, जैसे ज़्यादा गर्मी है तो आपको क्या कीजिएगा, methi powder के साथ सिर्फ जो है तेल को लीजिएगा, ना कि कॉफ़ी को, क्योंकि कॉफ़ी क्या होती है बहुत ज़्यादा गर्म होती है और methi powder जो है वो भी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो आपको दोनों को एक साथ नहीं लेना है। methi powder के साथ आपको नारियल के तेल को लेना है, जिससे कि हमारे जितनी भी अगर बालों में एलर्जी है, रूखापन है, ड्राइनेस है, वो सारी ठीक हो जाए। देखिए यहाँ पर जो इन सब चीज़ों को जो मैंने मिक्स कर लिया है। अब देखिए इसके साथ साथ हम इसको जो है 2 से 4 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद आप क्या कीजिएगा, इसके अंदर ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा शैम्पू ऐड कर दीजिएगा जब आपको लगता है कि बालों को वॉश करना है, क्योंकि हमें इसे सिर्फ 10 से 15 मिनट लगाना होगा। और 10 से 15 मिनट बाद लगाने के बाद आप देखिएगा आपके बाल जो बहुत ज़्यादा सिल्की एंड स्मूथ भी हो जाएंगे। हम इसके अंदर जो है थोड़ा सा शैम्पू लेने वाली हूँ मैं, तो मैंने थोड़ा सा ऑलरेडी मैंने पहले से एक बाउल में रख लिया था मैंने। तो शैम्पू जो है हमें थोड़ा सा इसी तरीके से लेना होगा, ये देख सकते हैं आप, देखिए इस तरीके से हमें सिर्फ शैम्पू को थोड़ा सा लेना होगा। ये देख सकते हैं मैंने शैम्पू का जो कंसिस्टेंसी अच्छी है, अगर आपके पास हर्बल शैम्पू है तो आप वो ले सकते हैं। मेरे पास आयुर का हर्बल शैम्पू है तो वो मैंने लिया है। तो आप क्या कीजिए, किसी भी हर्बल शैम्पू को आप इसको यूज़ कर सकते हैं, पर जो मार्केट से जो जिसमें केमिकल होता है वो वाला शैम्पू बिल्कुल मत लीजिएगा। यहाँ जो मैंने इस शैम्पू को जो है इसको ऐड कर रही हूँ। और आप क्या कीजिएगा, आपको बाल धोते वक्त जो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, आप जो अपने बालों को मिनटों में जो इसी पेस्ट को जो है धो सकते हैं। अब मैं देखिए इसके अंदर इसको ऐड कर रही हूँ। नारियल तेल के अंदर शैम्पू को भी ऐड कर सकते हैं, कॉफ़ी को भी ऐड कर सकते हैं, बट याद रखिएगा मौसम के हिसाब से ऐड कीजिएगा। ज़्यादा गर्मी तो आप कॉफ़ी और या methi powder में से किसी एक को चीज़ को ऐड कीजिए। अगर आपके पास देखिए काला कत्था है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे अगर आपके पास ब्राउन कत्था है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ जो मेरे पास काला कत्था है तो मैं उसको ही ऐड कर रही हूँ। तो काला कत्था जो है हमें थोड़ा सा लेना होगा, तो काला कत्थे की क्वान्टिटी जो है हमें हल्की सी रखनी होगी, देख सकते हैं आप। तो मैं यहाँ जो है काला कत्था ले रही हूँ, ये देख सकते हैं आप। काला कत्था हमें सिर्फ आधे चम्मच से भी बिल्कुल कम लेना है और इसको इसके अंदर मिक्स कर लेना है। और याद रखिएगा आप इसको जो है 3 से 4 मिनट के लिए इसको ऐसे ही घोलते रहिएगा। और घोलने के बाद क्या कीजिएगा, इसको तुरंत आप लगा लीजिएगा। और लगाने के बाद जो है आपको 30 से 40 मिनट्स या 20 से 25 मिनट भी रखेंगे तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और वैसे भी आपको मेहंदी की तरह जो घंटों नहीं लगा के रखना पड़ेगा कि आपके बाल जो है काले हो जाएंगे, लाल हो जाएंगे, भूरे हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। आप बस इसको 15 से 20 या 20 से 25 मिनट रखेंगे तब भी आपको जो है बेटर रिजल्ट देगा। देखिए इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना, 2 से 3 मिनट तक अच्छे से इस मिश्रण को मिक्स करने के बाद ये हल्की सी थोड़ी सी फूल सी जाती है। फूलने के बाद आप इस पेस्ट को जो है लगा सकते हैं। और अब इसके बाद जो है आप देखिएगा हफ्ते में इसको 2 बार ज़रूर लगाइएगा, तभी आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, आप इसके अंदर जो है एलोवेरा जेल को भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मेहंदी पाउडर भी ऐड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, बट क्या कीजिएगा मेहंदी तो कोई हो सके तो स्किप कीजिएगा, क्योंकि मेहंदी जो है थोड़ा सा लाल और भूरा कलर आता है, इस वजह से।
आप इसके अंदर जो है आंवला पाउडर को भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसके अंदर आंवला पाउडर को भी थोड़ा सा ऐड कर दूंगी। आंवला पाउडर क्या होता है, विटामिन सी तो मिलेगा। आप इसके अंदर लेमन पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास नींबू की कुछ बूंदे तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ जो है थोड़ा सा सिर्फ ये आंवला पाउडर ले रही हूँ, इसको ऐड करना है। और आपको लगता है इसके अंदर पानी बिल्कुल भी ऐड मत कीजिएगा, हो सके तो आप इसके अंदर थोड़ा सा नारियल तेल को ही ऐड कीजिएगा। ये देखिए मैं इसके अंदर नारियल तेल ऐड कर रही हूँ, साथ में शैम्पू भी इसमें ऐड कर दिया है। इन सब मिश्रण को एक बार लगा के देखिएगा, तभी आप लोगों को बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। तो देखिए मैंने इसको जो 2 से 3 मिनट तक अच्छे से इसको जो मिश्रण को बातों बातों में जो है अच्छे से घोल लिया है और ये पेस्ट जो है हल्का हल्का जो है फूलने लग गया है। अब आप इसको जब भी आप अपने बालों पर लगाते हैं, सफ़ेद बालों पर लगाते हैं, तो आप देखिएगा कि आपके बाल जो है थोड़ी सी देर में जो कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा। और याद रखिएगा कि आप इसे जो अगर पूरे बालों में लगाना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा रख लीजिएगा। पर हाँ, methi Powder को जो है आपको आधा चम्मच से ज़्यादा नहीं लेना है। आप इसके अंदर जो है आंवला पाउडर को, काला कत्था, इंडिगो पाउडर या कपूर या लेमन पाउडर को भी ऐड कर सकते हैं। उनकी क्वांटिटी को ज़्यादा एक्स्ट्रा कर लीजिएगा, बट methi Powder को जो आपको थोड़ा कम रखना होगा, जिससे कि आपकी तासीर, जो बालों की जो तासीर होती है और हमारे जो methi Powder की जो तासीर होती है काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है, जिससे कि हमारे जो कील मुहासे दाने जो होते हैं बालों में जो होने स्टार्ट हो जाते हैं। इसलिए आप इसे देखिएगा कि मौसम के अनुसार ही आप इसे लगाइएगा। और याद रखिएगा आप इसे वैसे गर्मी और सर्दी दोनों टाइम लगा सकते हैं, बट इसे याद रखिएगा इसे जो है थोड़ा सा जल्दी से जल्दी इसको वॉश करने की कोशिश कीजिएगा और आप इसे हफ्ते में 2 बार ज़रूर यूज़ कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की रेमेडी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ जाते जाते लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
देखिए यहाँ पर मैं जो आप लोगों के साथ शो कर रही हूँ कि ये देखिए safedbaal भी है और साथ में गंजापन भी है, और आप जो है इस पे जो है अपनी रेमेडी को लगा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपके सारे safedbaal हैं, तो आप पूरे बालों पे भी इसको अप्लाई कीजिएगा और इसको किसी ब्रश की सहायता से कीजिएगा। और देखिए बाल जो है आपके कुछ ही मिनटों में जो है काले होने शुरू हो जाएंगे। ये लगाते लगाते ही आपके बाल जो है काले होने लग जाएंगे। बस आपको 15 से 20 मिनट इसको ज़रूर रखिएगा अपने बालों पे। और देखिए मैंने जो है इसको सारे बालों पे लगा दिया है। आप अगर जेंट्स है तो मूछों के बालों पे भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं वॉश करके भी दिखाती हूँ आपको। देखिए बिल्कुल ब्लैक हो चुके हैं। इस तरीके से आपको ये रेमेडी लगानी होगी।
देखा आपने इसे बनाने का तरीका, लगाने का तरीका, सभी चीज़ें जो है बहुत आसान है। कुछ ही मिनटों में आप इसे बना के जो है लगा सकते हैं और देखिएगा रिजल्ट आपके सामने होगा। खुद ब खुद आप अपने हैरान हो जाएंगे अपने आंखों से जो है देख के ये कि इतनी जल्दी जो है हमारे जो है बाल, जो safedbaal काले कैसे हो गए। क्योंकि जैसे मैंने जिस तरीके से ये जो इंग्रेडिएंट्स मैंने बताया, इससे क्या होगा, आपके बालों को कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला, ना आपके बालों को कोई हार्मफुल होने वाला। आपके बाल अगर ड्राई रहते हैं बहुत ज़्यादा, जैसे गर्मी से पसीने की वजह से आपके बाल उलझ जाते हैं, तो आप लोगों के बाल जो इससे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सिल्की भी हो जाएंगे। साथ के साथ आपके बालों में अगर पसीने की जो स्मेल होती है वो भी सारी साथ के साथ चली जाएगी। और याद रखिएगा जो जो मैंने इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो सारे वैसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पर भी लिख दूँगी। जो चीज़ें आप लोगों को, काफ़ी लोगों को जो समझ नहीं आता है तो वहाँ जाके आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और इनका लिंक जो अगर वैसे मैं काफ़ी सारी पुरानी वीडियोस में मैंने जो है शेयर भी किया। अगर आप लोगों को वैसे वेबसाइट पे जो है आप लोग गूगल पे सर्च कर सकते हैं, किसी भी अमेज़न पे, फ्लिपकार्ट पे, स्नैपडील, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट बन चुकी है जहाँ पर आप लोग जो चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको जो बहुत सारी ऐसी रेमेडीज़ मिल जाएगी कि जो प्रोडक्ट्स है वो सारे आपको मिल जाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज की रेमेडी हेल्पफुल लगी, अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो इसी बात पे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, आई बटन पे मैं यहाँ पर वीडियोस दे दूँगी, प्रीवियस वीडियो, वो भी जाके आप चेक कर सकते हैं। हो सकता है आप लोगों को ये भी ज़्यादा अच्छी लग जाए। Bye bye.